बाक टू जागो लहोर जनाब अभी जो हम डिसकाशन करने वाले हैं स्लीप डे के हवाले से और इस पे हम बात करेंगे कि नीद आपके लिए कितनी जुरूरी और प्रॉपर नीद और इसकी वज़ा से आग जो जो तकलीफे या जो जो मसाइल पैदा होते हैं उनको किस तरह से आपने प्रिवेंट करना है इस पर हम डिटेयल डिसकाशन करेंगे हमें जोइं कि है दॉक्टर मुहमाद अरफान मलेक नी जो के डारेक्टर आफ स्लीप रिसोर्स सेंटर हैं वल्कुम तो दुट्टर रफान सबसे पर्ले को हम स्लीप दे के हावाले से बात करें बेसिकली कि दिन क्यों मनाया जाता है क्या पॉपर्स होता है इस हमाले से बताईए बिसमिल्लारुक्मर्यम थैंक यू माच लोहर निउस का कि बहुत इंपॉर्टर इशु है इसको पहले हम समझते हैं नारी डॉक्टर कम्यूटी में भी इतनी इसकी वेरनेस नी और लोगों में क्या इसकी बहुत अबर्ड़न कमपॉनेंट है वारी बॉड़ी के लिए हम बलड पेशर को मनीटर करते हैं हम पल्स को देखते हैं सांस किरफ़तार को देखते हैं हम स्लीप को एगनोर करते हैं स्लीप क्या हमारी बॉड़ी के लिए बहुत जरूरी है तो आप शयद हरान होंगी कि हम अपनी जिंदी का एक तहाई हिस्सा सोते हुए गुजार तो इसका मतलब है कोई ना कोई तो इंपॉर्टन्स इसकी है हमारी लाइफ में तभी यह इतना इंपॉर्टन कंपॉनेंट स्लीप के लिए लोगों में बात को बताने के लिए कि यह सलीप एक जिंदी का इंपॉर्टन कंपॉनेंट है और इसकी डिप्रेवेशन इसकी कमी और शयद हरान कुन बात आपके लिए होगी कि इसकी ज्यादती से भी आप किसी बिमार्यों का इसकार हो सकते हैं तो जैसे हम कहते है के पैल्स हमारी साथ से नीचे नी ओने चाहिए 110 रपन नीचाया है कुछ विए हो सकते लिए सक था सक गत, इतनी हथ तक अन के लिए ضुरि है उसके कम या ज्यादा उनको कुछ प्रॉब्लम का शकार करसकते हैं तो चीना यि ब Cemilis यृटक मिना जाता है क्ट कर करते हैं तो एक नौमी जी चाइबू है कि 7-8 घंटे चाइबू है यह अब आप हमें बेटर पापने बताएंगे 21 घंटे से स्टार्ट होती है और यह ग्रैजुली डिप डाउन डिप डाउन करती करती अडर्स में यह 6-8 घंटे की फिगर है इतनी आपको श्लीप चाहिए लेकिन यह 6-8 घंटे की जो फिगर है यह अनिंटरप्टी स्लीप यह नहीं है कि आप 2 घंटे स्वें और फिर आप घंटा अपने मोबाइल जूस किया उसके बाद फिर आप सो गहा है यह अपना स्टेटस अपडेट किया फिर सो गहा है ऐसे नहीं इस अनिंटरप्टीट स्लीप जो हमें कंटिनूसली चाहिए तो 6-8 आर्ट स्लीप जिसको हमने सोना है और यह प्रेफरबली नाइट स्लीप यह जेन में रखें यह नहीं कि आप डेटेम अगर सो रहे हैं जो नाप होता है मतला वह भी आप जी नैप तो बहुत इंबॉर्टन है जी नैप पे भी आप रिसर्च तक हो चुकिए नैप तीन बज़े से पहले तक कहा जाता है अगर आप लें और कम से कम घंटा तो वह आ आपकी एक्टिविटी है वह भी बहतर हो जाए अपकी एफिशेंसी बढ़ जाते हैं अब मोर दन वाननार होगी तो आपकी नाइट स्लीप जो है उसका दो डिस्टाब हो जाए जादा जरूरत से जादा लेना या नीन का पैटरन खराब होना उसकी वितर से बहुत सारे अगर अपने नेबर्स में देखें तो इंडिया में अराउंड सेवन तो नाइन परसेंट पीपल जो है वो स्लीप रिलेटिट इशू से सफर करें और इफ यू आस्क में अबाउट माई एक्स्पिरिस तो आइम मस्से के जो मेरे सीनिस जहाम लोग जो शेर करते हैं तो हम हंदर लोगों में मुझूद है जो सलीप डिस्टर्बेंस की वज़ा से प्रॉब्लम का शिकार है अच्छे सलीप कुछ चीजें हमारी अपनी ऐसी हैं जिसको हम कहते हैं सलीप हाई जिसको हम बेतर करने तो शयाद हम ज्यादा अच्छा सो सकें उसमें सब से इंपॉर्टें हो गई यह बहुत इंपॉर्टेंट है कि इसको हमने सोने से कुछ घेंटे पहले इसको बंद करना है और कुछ घेंटे हमाई लिए बड़े प्रॉब्लमेटिक हैं वह कम से कम तीन गेंटे दो तीन गेंटे तो अगर आप सोना चाहते हैं तो आपके पास यह चीजें नहीं ह और दूसरा इंपॉर्टेंट यह जो काफी है यह जो चाय है फिजिकल एक्टिविटी भी है यह भी आपकी तीन गेंटे पहले नहीं होनी चाहिए अगर आप आप जिम करते हैं तो वह भी तीन गेंटे पहले आपने नहीं करना दी एंड सेमिस्टू फर स्मोकिंग को भी आ जाना खा रहे हैं यह आपने उसको एज फ्री टाइम अपने बनाई के मैं बैट पर हम लोग गफ्षप करने नॉट लाइक दिस आपनी जब बैट पर जाना है तो आपके बाडी को पता होना चाहिए कि आप सोने के लिए बैट पर जा रहे है इसलिए अगर आपको नीन नह आते हैं प्रापर ना लेने की वजह से वो क्या हैं बेसी कि लिए सलीप बड़े इसलीप डिसॉर्डर है उसकी प्रॉपर क्लासिफिकेशन इंटरनेशनल स्लीप सोसाइटी ने इसको क्लासिफाई किया हुआ है इसके सेवन फर्दर ग्रूप है लेकिन जो मेजर चंक अफ इसको हम कहते हैं सलीप रिलेटिड ब्रीधिंग डिसॉर्डर ऐसे डिसॉर्डर जो सिरफ और सिरफ स्लीप में प्रॉमनेंट होते हैं इसमें सबसे कॉमन जो डिसॉर्डर है इसको हम स्लीप अपनिया कहते हैं इसको कहते हैं नीद में सांस का बंद हो जाना और उसकी सबसे जो लोग सब लोग खराटे लेते हैं उनको ये प्रब्लम होता है कही बिलकुँ यही सबसे इंपॉर्टेंट है कि इस चीज को हमने ढूनना है कि खराटे जो होते हैं ये ये यूजली आपकी एक साउंड स्लीप की मतलब नहीं शो कर रहे होते हैं खराटे खतनाक भी हो सकते ह ये जो खराटा मैं ले रहा हूं क्या ये एक हैबिचुल खराटे या ये वो खराटे हैं जिसको फर्द इन्वेस्टिगेशन की जरूरत है 44% normal community जब इग्सास्ट हो जाती है जब कोई नेंद की दवाई लेती है तो वो खराटे ले सकती है लेकिन वो एक रिद्मेटिक राटी होती है याए वो खराटे एक रिदम में आहरे होते हैं वो कणंटिनियूसली एक रिदम में खत्म हो जाएंगे अगर खराटे ऐसी हैं क कि वो सड़नली भर जाते हैं and there is a pass like this followed by a loud snoring कि उसके बाद लंबा सा खराटा है this is the snoring जिसको investigation की जरूरत है अब इस वकत जब आपका सांस पेशन का रुकता है तो वो तीन काम कर सकता है या तो वो एक लंबा खराटा लेता है जिससे उसकी आंख खुल जाती है या वो करवट लेता है या वो हर बराके उड़ जाता है इसको कहते हैं sleep apnea नेंद में सांस का बंद होना और यह वो पहली अलामत है जो patient से ज्यादा उसका partner देख रहा होता है क्योंकि patient जी जी कहता है रस सब मैं तो सोता रहता हूं उसको तो यह problem नी फील होता और यही symptoms हैं अगर यह किसी भी शक्स में किसी भी patient में आना शुरू हो जाए तो उसको अपनी sleep को जरूर सैस करना चाहिए और ऐसा जब उसको बार बार repeatedly होता है और यह होता उस वक्त है जब patient गहरी नीन में जाते है हमारी नीन दो तरह की है एक हलकी नीन होती है एक गहरी नीन होती है जो ही हम गहरी नीन में जाते है तो वो तकरीबन ऐसे ही है जैसे फालज हो जाता है जिसमें हमारे सारी muscles relax हो जाते है तो इन लोगों में यूजली common होता है जिसका neck ज्यादा ठीक होती है जो है इसका डायमेटर ज्यादा हो जाता है नेक का जो लेंथ है वो काम हो जाते है तो जब ये डीब स्लीप में जाते हैं इनकी टांग बैक पर चाहिए जुवल पर चुर्पपड पर खाल करती है इन एकपेसोड होता है बो वरा सा भी ग्रेविटी को यूटलाइज करेंगे लाइक है ऐसे बैठे होंगे टीवी देख रहे हैं तो ये डोज अफ होना शुरू हो जाए दिलकुल गारी चला रहे हैं अपरेबल हैं डोज आफ हो जाएगी एंड मल्टिपल एकसिडेंट इस वजा से हो जाते हैं बैठे ह तो यह इंपक्ट है इस स्लीप डेपरेशन का जिसकी वज़ा से वो डे टेम भी अपनी नॉर्मल अकुपेशनल एक्टिविटी भी नहीं कर पाते है अच्छा इस सवाली से लोगों को अवेनिस नहीं है कि हम अभी आपने जो बात की के खराटे लेने लोग इसको बहुत काज स्लीप रिसर्च सेंटर के जूरत भी क्यों पड़ी है मारे जो साब का प्रिंसपल थे प्रफेसर ग्यासुन अभी तैयब और प्रफेसर मनजदा ने इनको एक सोचा और फिर उन्होंने का इसको लेके चलाए जाए और अब रिसेंट जो हमारे प्रिंसपल ने प्रफेसर मम आगे स्म्टम नजर आना शुरू हो जाएगी इसमें परफेसर में प्रफेसर में इसको इसको पैसलिजिशन भी नहीं हो रही है जब डॉक्टर क्रुमुटी में इतना गैप है तो वाट तू आसक बाओ पप्लिक में तो डेफिनिटिवली हम लोग समझते हैं कि इसके वैर अगर आप देखें इसकी कॉस्ट तो यह बड़ा कॉस्ट ही टेस्ट है जब पॉब्लिक सेक्टर में इसको लेकर है तो हमने इसकी कॉस्ट को 50 से भी काम कर दिया 50% से भी काम कर दिया अभी यहां पर भी को कि I am training the sleep technician हमें थोड़ा सा टाइम चाहिए कि हम sleep technician को उस लेवल का train क कर लें कि हम major जो बल्क उसको ठासके यहां पर भी हमने six month में फिफ्टी स्लीप सुड़ीज कर लिए तो यह disease significantly हमारी स्राउंडिंग में एक्जिस्ट करती है सबस्टे में तो व्लम हो जा लेँ पुर है और लोगों को को बर्वाइल आ को दिस में नीड में लु़ trust को इस तरह बाटसरी वजिवात अबने बताया कि हम जो गुडि जिवां करते हैं लेकिन उसके इलाबा वी tension depression stress यह भी एक major factor होता है कि लोग अपनी नीन को उस तरह से नहीं पाटन को सेट कर पाता है बिल्कु ठीक है अगर यंग्स्टर को हम देखें तो anxiety हमने उसमें सबसे important factor देखा anxiety, depression यह दूनों चीजें जो हैं यह sleep की quality को disrupt करें अगर मैं overall roughly assessment करूँ तो मेरे मुदाबक अभी भी यह gadgets are the main culprit हमने mobile को अपना समय पिलो बना लिया, mobile जो हमारे साथ चलता है उसकी वजह से बाज़ों का तो मैंने यह भी देखा है हम अपने अगर फैमिली को उतना टाइम देंगे तो शायद हमारी जो anxiety और डिप्रेशन है यह relatively कम होना शोग होगा है तो हमारा यह यह शोग बड़ा चाहिए कि हमने वह status पे उसको like करके उसको कर दिया लेकिन साथ वाले कमरे में बैठा है मामा बाबा को या बहन भाई को उतना टाइम लिए जो के पहले हम ज्यादा देते थे जिससे हमारी anxiety और यह शोचल माफ यह बाई कर दो आफ कर दो कि शोचल मीडिया ने जिए इन अमी तो कर दो पातिमा है असलाम लेको वालेकों असलाम जाए मैं ठीकोपातिमा आपके सिए मेरा सवाल इस नुर्मल दूरेशन होता है नीन का 8 गंटे मैं ब्यादा सोती हूं यह स्केम कोई पताव सार एक यारा गंटे भी सोती हूं तो भी मुझे असा लगता है कि मेरी नीन पूरी नहीं हूई और जब उठती है और मेरे सर में तर्ट हो रहा हुता है ठीक हो गया थाइक तो मैंने स्पेसिफिक के लिए आपको बताई कि अगर आपको राटे आते हैं और रिकावत महसूस होती है और बार बार आपको उठना पड़ता है तो अगर यह सिंटम्स हैं तो सलीप अपनिया को ज़रूर रूट करना चाहिए थूरू इंवेस्टिकेश तो अगरिद्व हमारी सलीप आपनिया के साइड भी पैलल चल रहा होता है जब भी हमने स्लीप अपनिया को रोल आउट करना है तो थाइड को जरूर एक्सलूट करना होता है तो थाइड के टेस्ट जरूर करवाएं संन्टांइम थाइरेड की कई की वज़ए से जो हमारे ये गर्दन में गदूद होता है इसकी कमी के वज़ा से मुटापा भी आ जाता है लिथार्जी भी रेती है फटीग भी रेती है और ये बहुत इंपॉर्टन हार्मोनल डिसॉर्डर है जिसको साइड बाइसाइड जरूर चेक हो गया नेक्स कॉलर भी मारे साथ असलाम लेकुं मेरे नाम राभिया और मेरा ये कुरिशन है कि इन्सॉम्निया जो होता है उसकी पीछे क्या रिजन होती है मतलब इन्सॉम्निया कि इस वज़ा से होता है और इसको कैसे खतम की अजाज बगता है ठीक हो गया थांक इसको कॉलिंग राभिया अभी आपको जवाब जी बड़ा इन्सॉम्निया क्योंकि मैं ज्यादा अपने आपको लिमेट रखता हूं स्लीप रेलिटी ब्रीधिंग डिसॉर्डर में लेकिन इसको प्रेमिया की दो-थीन टाइप सोती है के क्यूल फॉर्म उफ रिंसॉम्निया होता है एक क्रानी कि शॉम्निया होता है और दूजली इसकी में वज़ा हमारे साइकलोगिकल स्ट्रेस होती है जो हमारे इसॉरूणिग में यह जो अगर हम श्रूड प्लें है तो हमारे तो फेल होता है to find anything, then that patient should be referred to sleep lab. फिर हम sleep उसकी investigate करते हैं, क्विर शुलीब में basically depth of sleep और multiple चीजें हैं जिसके हम assess किया जाता है. तो पहले हम समझ एक उसको साइट कायटरिस से जरूर उपीने लेना चाहिए, so that वो उस इन पेर प्रेशर है उसको देखे, और अगर उसकी treatment required है तो उसको जरूर अपने माज़ा है अच्छार आज की topic के हमारे सिको मेंसिज आप हमारे देखने वालों को देना चाहिए देखें अच्छार एक जिन्दी का बहुत इंपॉर्टन हिस्सा है जिस तरह हम समझते हैं कि हमारे सांस को ठीक होना चाहिए उसमें प्रॉब्लम नोना चाहिए हमारे बलड पेशर को ठीक हो रहना चाहिए अपनी सिलीप को इंपॉर्टस दें मैं अलड़ी बता रहा हूं कि एक तहाई हिस्सा हम सो के गुजारते हैं और अगर हम प्रॉपर सुएं तो हमारा ब्रेन भी जो है वुरी एक्टिवेट रहता है अगर आप अबीज हैं मोटे हैं आपको खराटे आते हैं और खराटों में रिकावट है जो बार-बार आपको उठने का बाइस बनती है तो आप अपने डॉक्टर से रजू करें और जनल हास्पिटल में इस वकर सलीप लैब एक्जिस्ट करती है और वहां पर यह टेस्ट बहुत फ्री बहुत लो कॉस्ट पर किया राता है तो आइविल रिक्वेस्ट डेफिनिटिवली आप लोग वहां पर जूरूर बिजिट करे करेंगे आप देखती रहिए जागल हाओ